नमस्कार दोस्तों, श्यामा हेल्पिंग सेंटर पर आपका स्वागत है। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों यहां पर BPSC TRE 2.0 का जो एग्जाम हुआ था उसके सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर के एक बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है। दोस्तों यहां पर आप देख पा रहे होंगे बीपीएससी के चेयरमैन जो है अतुल प्रसाद सर, उन्होंने यहाँ पर ट्वीट करके बोला है कि देखिए, yes we are working on supplementary result in TRE 2.0 against the vacancies arising out of multiple results. तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी मल्टीपल रिजल्ट्स दिए गए थे अब उनको कैंसिल करके वहाँ पर जो जेन्युइन कैंडिडेट्स है, ठीक है, जो वेटिंग में है, उनको यहाँ पर मौका दिया जाएगा, वो लोग यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर देखिए बहुत ऐसा हुआ है कि बहुत लोगों का सिक्स टू एट में भी रिजल्ट हो गया है, P I T one to five में भी हो गया है, नाइन टू टेन में भी हो गया, इलेवन ट्वेल्व में हो गया है, लेकिन वो लोग कहीं एक जगह ही ज्वाइन किए हैं। तो ऐसे में जो बाकी का सीट रह गया उनका जो और सब क्लास में आया था तो वो सब खाली रह गया। तो वैसे सब पदों पर फिर से एक लिस्ट निकाली जाएगी, जो बाकी बच गए हैं जो आसपास होंगे कट ऑफ के, उनको यहाँ पर ले लिया जाएगा। दोस्तों बात करें कि यहाँ पर कितने रिजल्ट निकालेंगे, यहाँ पर दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो BPSC TRE 2.0 था इसमें टोटल जो सीट था एक लाख बीस हज़ार के आसपास था, लेकिन यहाँ पर जो रिजल्ट दिया गया है केवल एक लाख पोस्ट पर ही दिया गया है। तो यहाँ पर बाकी का जो रिजल्ट है बीस हज़ार वैसे बच्चे हैं जिनका कि यहाँ पर रिजल्ट नहीं आया। तो हो सकता है कि आप लोग का बीस हज़ार पदों पर जो है सप्लीमेंट्री रिजल्ट आ सकता है। तो बीस हज़ार पद पर मान के चलिए कि बीस हज़ार से पंद्रह हज़ार पदों पर जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है वो आ सकता है। यहाँ पर बहुत सारे लोग डीवी में भी छट गए हैं, तो हो सकता है तो बीस लाख पच्चीस, पच्चीस नहीं मतलब बीस हज़ार के मान के चलिए कि इतना पर आपका जो है बाकी सब जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है आ जाना चाहिए। यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज का बात करें तो देखिए कंप्यूटर साइंस में सौ रिजल्ट कम दिया गया है, तो वहाँ पर उम्मीद है कि कम से कम साठ सत्तर सप्लीमेंट्री रिजल्ट दिया जाए। बाकी सब सब्जेक्ट का कुछ कह नहीं सकते हैं, प्रिडिक्शन नहीं कर सकते हैं। बाकी अतुल प्रसाद सर जाने, बीपीएससी जाने कि कितने पदों पर वैकेंसी निकालेगी। यहाँ पर आप लोग भी वेट कीजिए, आठ तक काउंसलिंग चलेगा। काउंसलिंग खत्म होने के बाद ही यहाँ पर पता चल पाएगा कि कितनी सीट खाली रह जाएंगी। तो उसके बाद आपको डिसाइड किया जाएगा कि कितने पदों पर जो है आपका सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो अभी हम लोग को वेट करना होगा जब तक कि आप हमारा काउंसलिंग जो है आठ जनवरी को ख़त्म नहीं हो जाता है, उसके बाद ही यहाँ पर कुछ कहा जा सकता है। इसमें अब डिपेंड करता है कितना आएगा, कुछ भी प्रिडिक्शन करना सही नहीं है, ठीक है। तो आप लोग वेट कीजिए, बहुत जल्द आप लोग का जो सप्लीमेंट्री रिजल्ट है आ जाएगा। बाकी विश फॉर बेस्ट, अच्छे के लिए कामना कीजिए कि अच्छा हो सब। और जितने भी लोग यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएंगे उनको अग्रिम बधाई, कॉन्ग्रेचुलेसन्स। तो दोस्तों ये रहा अपडेट। अगर इस पर कुछ नई अपडेट आती है तो मैं आप लोग को नई वीडियो के माध्यम से सूचित कर दूंगा। आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और बेल आइकन को ऑन कर लेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you. जय हिंद, जय भारत।